नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त चंदन सिंह फिर से आज एक बार नई वीडियो के साथ आपके अपने फेवरेट चैनल CS Technical पे। तो दोस्तों, अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि आप अपने बच्चे को केंद्रीय विद्यालय स्कूल में पढ़ाने को इच्छुक हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि केंद्रीय विद्यालय स्कूल में Class 1 से लेकर के क्लास 12 तक के लिए फ़ी कितनी लगती है, मतलब किस बच्चे के लिए कितनी फ़ीस लगती है, साथ ही साथ किस स्ट्रीम के लिए कितनी फ़ीस लगती है और किस कोटा और किस कैटेगरी के लिए फ़ीस एग्जाम्प्टेड है, ये सारी बातें आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। कुल मिलाकर आप ये कह सकते हैं कि ये एक फ़ीस को लेकर के मास्टर वीडियो है जिसमें आपको ए टू जेड जानकारी दूंगा और लड़कियों के फ़ीस को लेकर के भी और लड़के को फ़ीस को लेकर, यानी गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों के डिटेल्स भी आपको बताऊंगा कि गर्ल्स की फ़ीस कितनी लगती है, बॉयज़ की कितनी लगती है और Class 1 से लेकर ट्वेल्थ तक का ओवरऑल फीस का स्ट्रक्चर आपको मैं दिखाऊंगा। तो दोस्तों, अभी तक अगर आपने CS Technical को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको केंद्रीय विद्यालय स्कूल में एडमिशन से रिलेटेड और साथ ही साथ जो मतलब नए अपडेट्स आते हैं केंद्रीय विद्यालय स्कूल में एडमिशन को लेकर के, रजिस्ट्रेशन को लेकर के, रजिस्ट्रेशन कैसे भरनी, ये सारी जानकारी आपको मेरे चैनल के माध्यम से मिलेगी। और साथ ही साथ डेली मेरे चैनल पे आपको लाइव सेशन भी मिलेगा, जिससे कि आप अपने सवाल मेरे सामने रख सकते हैं और मैं आपको जो है उसके जवाब ऑन the spot ही दूंगा। तो दोस्तों, साथ ही साथ इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे भी फॉलो कर लीजिए, क्योंकि आपको वहाँ से भी आपको नए नए अपडेट टाइम टाइम पे मिलते रहेंगे। तो चलिए अभी मैं आपको स्क्रीन पे लेके चलता हूँ और एक एक डिटेल्स को आपको अच्छे से समझाता हूँ कि Class 1 से लेकर के ट्वेल्थ तक का एडमिशन का fees structure क्या है, किसका एग्जाम्प्टेड और किसका नहीं है। तो चलिए स्क्रीन पे चलते हैं।
तो दोस्तों, ये जो आज का fees structure मैंने बनाया है, देखिए आप बहुत मेहनत से बनाया है। Class 1 से लेकर के ट्वेल्थ तक का आपको ए टू जेड आपको fees structure दिखाऊंगा, ठीक है। तो देखिए ये फ़ी का चालान होता है, कुछ इस तरह से ही आपको मिलेगा बैंक के द्वारा। अगर आप फ़ी जमा करते हैं, ये ऑनलाइन आपका जनरेट होकर के आता है, तो कुछ इस तरह से आपको मिलेगा। सबसे पहले हम बात करें Class 1 में फ़ी को लेकर, क्योंकि अभी जो है Class 1 में एडमिशन का टाइम चल रहा है और सभी पेरेंट्स जानना चाहते हैं Class 1 में बच्चों की फ़ीस कितनी लगती है। तो देखिए Class 1 में गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों की फ़ीस के बारे में बात करेंगे। यहाँ पर ये Class 1 लिखा हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर। उसके बाद एक क्वार्टर की फ़ीस जाएगी अप्रैल से लेकर के जून तक की, 1 अप्रैल 2023 से लेकर के 30 जून 2023 तक की फ़ीस की हम बात करेंगे कितना लगेगा। तो सबसे पहले ट्यूशन फ़ी, जो Class 1 और टू, Class 1 के लिए जो है ट्यूशन फ़ी एग्जाम्प्टेड होता है गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों के लिए। उसके बाद बात आती है वीवीएन की, विद्यालय विकास निधि, 500 रुपये पर मंथ के हिसाब से 3 महीने का 1500 रुपये जाता है, ठीक है। उसके बाद कंप्यूटर एजुकेशन फ़ी किसी की नहीं लगती है, कंप्यूटर साइंस फ़ी नहीं लगता है। इसी तरह से ये library project others VVN other VVN ये किसी का नहीं लगता, इसलिए मैंने यहाँ पे रेड से क्रॉस किया हुआ है, ठीक है। उसके बाद एडमिशन फ़ी, जो भी बच्चे Class 1 में एडमिशन लेते हैं उनका जो है 25 रुपये जो है एडमिशन फ़ी लगता है। ओवरऑल एक क्वार्टर का जो आपका फ़ी जाएगा, फर्स्ट में आपका शुरुआती जो फर्स्ट क्वार्टर का जो फ़ी जाएगा वो जाएगा पंद्रह सौ पच्चीस रुपये। अकॉर्डिंग टू अदर स्कूल बहुत ही कम है और आपको केंद्रीय विद्यालय स्कूल में पढ़ाई भी बहुत अच्छी मिलती है, तो उसके अकॉर्डिंग जो है ये फ़ी स्ट्रक्चर जो है बहुत ही कम है Class 1 की ओवरऑल देखा जाए तो। अब हम बात करेंगे क्लास 2 की, ठीक है। तो देखिए क्लास 2 के fees structure की बात करें तो ये दो हज़ार सेशन तेईस चौबीस के लिए हम ले रहे हैं, बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों के लिए हो गया। क्लास सेकंड यहाँ लिखा हुआ है। उसके बाद ये भी जो है एज it is अप्रैल से लेकर जून तक का जो मतलब फर्स्ट क्वार्टर की बात करेंगे हम। इसमें जो गर्ल्स एंड बॉयज़ क्लास 2 के लिए फ़ीस एग्जाम्प्टेड होती है, मतलब ट्यूशन फ़ी नहीं लगता है। Vidyalaya Vikas Nidhi same as it is पाँच सौ रुपये पर महीने के हिसाब से तीन महीने का पंद्रह सौ रुपये लगता है। बाकी अदर जो है ये एग्जाम्प्टेड होती हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप सभी चीज़ों पे मैंने जो है क्रॉस किया हुआ है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो कुल मिलाकर के जो क्लास सेकंड की जो बच्चों की फ़ीस जाती है वो जाती है पंद्रह सौ रुपये, ठीक है। वीडियो के लास्ट में मैं आपको कुछ और खास बात खास बात बताऊंगा कि किस किस का जो है फ़ी एग्जाम्प्टेड होता है पूरा ही, ये वीवीएन भी उनका नहीं लगता है, किस किस का नहीं लगता है ये भी मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊँगा, ठीक है। तो अब हम इसके बाद बात करेंगे क्लास 3 की। तो क्लास 3 की बात करें तो देखिए क्लास 3 से लेकर के 8 तक की हम एक साथ बात करेंगे, ठीक है। बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों की हो गई, ये लिखा है यहाँ पर मैंने class 3 to 8। Boys and girls इसलिए लिखा है क्योंकि बच्चे के यहाँ पे मैं नाम नहीं लिखना चाहता था, क्योंकि बॉयज़ एंड गर्ल्स ही होंगे, जाहिर सी बात है स्टूडेंट्स नेम में दोनों में से कोई एक होगा। तो इस कंडीशन में देखिए बच्चों की जो है ट्यूशन फ़ी एग्जाम्प्टेड होता है। उसके बाद विकास निधि, ये जो है विद्यालय विकास निधि जो है ये लगता ही है पंद्रह सौ रुपये तीन महीने का, मतलब five hundred rupees three months के हिसाब से अगर जोड़ेंगे तो पंद्रह सौ हो गए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जो ऐड हो जाता है क्लास 3 से कंप्यूटर एजुकेशन फ़ी, ये ऐड हो जाता है सभी बच्चों का, सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से लगता है, तो तीन महीने का हो गया यहाँ पर तीन सौ, ठीक है, ये हो गया तीन सौ। उसके बाद बाकी जो अदर है computer science, library, project, other and other, ये सब एग्जाम्प्टेड होता है। उसके बाद जो ओवरऑल फीस जाती है क्लास 3 से लेकर के क्लास 8 तक की अट्ठारह सौ रुपये, ठीक है, ये अट्ठारह सौ रुपये फीस जाती है क्लास 3 से लेकर के 8 तक बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों की। तो दोस्तों इसके बाद बात करेंगे हम क्लास नाइन्थ और टेंथ की, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे बॉयज़ की, क्लास नाइन्थ और टेंथ में बॉयज़ की फ़ीस कितनी होती है, ठीक है। तो ये भी एक ही क्वार्टर की बात करेंगे, अप्रैल से लेकर के जून तक की। तो देखिए यहाँ पर जो ऐड हो जाता है वो होता है ट्यूशन फ़ी। ट्यूशन फ़ी यहाँ पे ऐड हो जाता है two hundred rupees per month के हिसाब से, तीन महीने का हो गया आपका छः सौ रुपये, ठीक है। उसके बाद विकास विद्यालय विकास निधि पाँच सौ रुपये के हिसाब से तीन महीने का हो गया आपका पंद्रह सौ। उसके बाद कंप्यूटर जो है कंप्यूटर एजुकेशन फ़ी जो है ये हो गया आपका सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से तीन सौ रुपये हो गए, ठीक है। तो ये हो गया आपका तीन सौ रुपये यहाँ पर। इसके अलावा जो कंप्यूटर साइंस है, लाइब्रेरी, ये बाकी अदर जो है ये आपके नहीं लगते हैं, ठीक है। जो मैंने रेड क्रॉस कर रखा है इसका मतलब कि ये नहीं लगता है, ठीक है। ये देखिए मैंने यहाँ पे बॉयज़ का बताया को, तो बॉयज़ का जो क्लास नाइन्थ और ट्वेल्थ वाले बच्चे होंगे उनका जो है ओवरऑल जो है तीन महीने का फीस जाएगा ट्वेंटी फोर हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। ये जाएगा आपका तीन महीने का। उसके बाद बात करेंगे हम क्लास नाइन्थ और टेंथ की गर्ल्स की फ़ीस के बारे में।
तो अगर गर्ल्स की बात करें तो देखिए यहाँ पे ये लिखा हुआ है गर्ल्स, उसके बाद हो गया क्लास नाइन्थ और टेंथ। उसके बाद देखिए एक ही क्वार्टर की बात करेंगे हम यहाँ पर। तो सबसे पहले बात करें ट्यूशन फ़ी, क्लास नाइन्थ और टेंथ में भी जो है लड़कियों का ट्यूशन फ़ी एग्जाम्प्टेड होता है। कुल मिलाकर क्लास फर्स्ट से लेकर के क्लास ट्वेल्थ तक जो है गर्ल्स का जो होता है ट्यूशन फ़ी जो है एग्जाम्प्टेड होता है ओवरऑल, ठीक है। क्लास फर्स्ट से लेकर के ट्वेल्थ तक बच्चों का जो है ट्यूशन फ़ी नहीं लगता है, जो भी गर्ल्स होती हैं उनका, ठीक है। विद्यालय विकास निधि जो है सभी का लगता है, तो इन बच्चों का भी लगेगा पाँच सौ रुपये के हिसाब से पंद्रह सौ रुपये हो जाएंगे। कंप्यूटर एजुकेशन फ़ी जो है सौ रुपये के हिसाब से तीन सौ रुपये लगेंगे। ओवरऑल जो है गर्ल्स का जो है क्लास नाइन्थ और टेंथ में जो फ़ी बनेगा अट्ठारह सौ रुपये बनेगा, मतलब तीन महीने का आपको अट्ठारह सौ रुपये पे करना है बच्चे का फ़ी, ठीक है। उसके बाद बात करेंगे हम क्लास इलेवेंथ की। तो क्लास इलेवेंथ की बात करें यहाँ पर तो देखिए हम सबसे पहले बॉयज़ की बात करेंगे क्लास इलेवेंथ की, और ये बात करेंगे हम stream wise commerce and humanities, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एक क्वार्टर की बात करेंगे हम, तो सबसे पहले बात करेंगे ट्यूशन फ़ी। ट्यूशन फ़ी जैसा कि पहले भी था three hundred rupees per month के हिसाब से नौ सौ रुपये हो गए बच्चे के, ठीक है। उसके बाद बी वी एन जाएगा ही जाएगा पाँच सौ रुपये के हिसाब से पंद्रह सौ रुपये हो गए। उसके बाद कंप्यूटर एजुकेशन फ़ी ये नहीं जाएगा, ठीक है। क्लास इलेवेंथ में बच्चों की जो है कंप्यूटर एजुकेशन फ़ी नहीं जाएगी बॉयज़ की। उसके बाद जो है ये कंप्यूटर साइंस, ये जो है ऑप्शनल होता है। कंप्यूटर साइंस जो फ़ी है ये ऑप्शनल होता है। जो बच्चे एडिशनल सब्जेक्ट होता है कंप्यूटर साइंस का, अगर ये लेते हैं तो चार सौ पचास रुपये जाएगा तीन महीने का, यानी वन फिफ्टी रुपीज़ जो है पर मंथ के हिसाब से चार सौ पचास रुपये हो जाएंगे तीन महीने के। ये ऑप्शनल सब्जेक्ट होता है, अगर बच्चे लेना चाहे तो ले सकते हैं, अगर नहीं लेते हैं तो ये ओवरऑल इसमें से ओवरऑल में से ये माइनस हो जाएगा। बाकी लाइब्रेरी फ़ाइन, प्रोजेक्ट फ़ी, ये बाकी अदर इसमें भी नहीं लगते हैं। जो जो मैंने यहाँ पे कट किए हुए हैं ना, ये आप देख सकते हैं, ये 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 सब नहीं लगते हैं, ठीक है। क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में बॉयज़ की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो ओवरऑल अट्ठाईस सौ पचास रुपये जाता है। अगर बच्चे कंप्यूटर साइंस नहीं लेते हैं तो इसमें से चार सौ पचास रुपये माइनस हो जाएंगे। तो अब इसके बाद बात करेंगे हम क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में गर्ल्स की, ठीक है। तो क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में अगर बात करें गर्ल्स की तो देखिए यहाँ पे गर्ल्स लिखा हुआ है, उसके बाद यहाँ पर ये हो गया, उसके बाद कॉमर्स एंड ह्यूमैनिटीज़, ये हम commerce and humanities humanities stream की बात करें सबसे पहले, ये भी एक क्वार्टर की बात करेंगे हम। तो ट्यूशन फ़ी जैसा कि मैंने आपको बताया class 1 से लेकर के ट्वेल्थ तक जो है गर्ल्स का एग्जाम्प्टेड होता है, तो यहाँ पे भी ट्यूशन फ़ी नहीं लगेगा। वी वी एन लगेगा उनका, विकास, विद्यालय विकास निधि लगेगा पंद्रह सौ रुपये, पाँच सौ के हिसाब से पर मंथ के हिसाब से। कंप्यूटर साइंस फ़ी ऑप्शनल है, अगर बच्चे लेते हैं तो ये चार सौ पचास रुपये लगेगा तीन महीने का, डेढ़ सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से। बाकी जो है अदर जो है ये इनमें से कोई भी नहीं लगेंगे, जो लाइब्रेरी प्रोजेक्ट अदर हैं ये नहीं लगेंगे। ओवरऑल जो है उन्नीस सौ पचास रुपये बनता है बच्चे का, मतलब गर्ल्स का बनता है इलेवेंथ और ट्वेल्थ में, जो कॉमर्स और ह्यूमैनिटीज सब्जेक्ट वाले होंगे। उसमें से भी चार सौ पचास रुपये माइनस हो सकता है अगर कोई बच्चा जो है यहाँ पर ये कंप्यूटर साइंस फ़ी वाला अगर नहीं लेता है, मतलब ऑप्शनल सब्जेक्ट जो है कंप्यूटर साइंस वाला अगर वो नहीं लेता है तो इसमें से चार सौ पचास रुपये और माइनस हो जाएंगे यहाँ पर, ठीक है।
उसके बाद हम आगे बात करते हैं क्लास इलेवेंथ ट्वेल्थ में साइंस स्ट्रीम की बात करेंगे हम, ठीक है। सबसे पहले हम गर्ल्स की बात करेंगे तो यहाँ पे ये देख सकते हैं इलेवंथ और ट्वेल्थ लिखा हुआ है, ये भी हम एक क्वार्टर की बात करेंगे। उसके बाद देख सकते हैं तो यहाँ पे भी बच-, अ, गर्ल्स की ट्यूशन फ़ी जो है एग्जाम्प्टेड होगी। वीवीएन उनका जाएगा पंद्रह सौ रुपये तीन महीने का। उसके बाद कंप्यूटर एजुकेशन फ़ी नहीं जाएगा। उसके बाद कंप्यूटर साइंस ये जो ऑप्शनल है एस डी टी सी रहेगा। ओवरऑल जो है उन्नीस सौ पचास बनेंगे। अगर कोई बच्चा कंप्यूटर साइंस नहीं लेता है तो ओवरऑल में से उनके चार सौ पचास रुपये माइनस हो जाएंगे, ठीक है। और ये बाकी अदर नहीं लगेंगे। जिस जिस पे मैंने रेड लगा रखा है, रेड क्रॉस किया हुआ है जी, आप देख सकते हैं ये, ये चीज़ें जो हैं नहीं लगती हैं बच्चों की, ठीक है। उसके बाद बात करेंगे हम क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में बॉयज़ की साइंस स्ट्रीम वालों की, ठीक है। तो साइंस स्ट्रीम की बात करें तो देखिए यहाँ पे बॉयज़ लिखा हुआ है। उसके बाद सेशन दो हज़ार तेईस चौबीस हो गया, इले-, इलेवेंथ और ट्वेल्थ हो गया, साइंस स्ट्रीम हो गया है, एक क्वार्टर की बात कर रहे हैं हम यहाँ पर। उसके बाद ट्यूशन फ़ी जो है बच्चों की यहाँ पर देखिए चार सौ रुपये पर मंथ के हिसाब से तीन महीने की बारह सौ हो जाती है साइंस स्ट्रीम वालों की, ठीक है। बॉयज़ की बात कर रहे हैं यहाँ पर ट्यूशन फ़ी जो है बारह सौ रुपये हो जाती है तीन महीने की। उसके बाद वीवीएन विकास विद्यालय विकास निधि हो गया पंद्रह सौ रुपये, पाँच सौ रुपये के हिसाब से। उसके बाद कंप्यूटर साइंस फ़ी जो है अगर कोई बच्चा ऑप्शनल सब्जेक्ट अगर लेता है तो उसका लगेगा। उसके बाद देखिए जो लाइब्रेरी फ़ाइन फ़ी वगैरह ये सब है ना, अगर किसी बच्चे का लगता है तब उसको पे करना है, अदरवाइज़ नहीं करना होता। बहुत छोटे मोटे फाइन्स होते हैं, तो अगर किसी बच्चे का लगता है तो करना होगा। अगर मान लीजिए कोई पेरेंट्स ने फ़ीस भरने में लेट कर दिया तो उनका लेट फ़ीस लग सकता है। ये देख सकते हैं यहाँ पे ये लिखा हुआ है ना, अगर वीवीएन वाला है लेट फ़ीस है तो उनका वीवीएन वाला चार्ज यहाँ पे लग जाएगा। तो यहाँ पे ये जो है चेंज होकर के उसी हिसाब से यहाँ पे अमाउंट आ जाएगा। ओवरऑल जो है अभी अगर कोई फ़ाइन नहीं लगता है तो यहाँ पर ओवरऑल जो बनेगा वो इकतीस सौ पचास रुपये बनेगा। अगर इसमें से कोई बच्चा जो है अगर ये कंप्यूटर साइंस नहीं लेता है तो उस कंडीशन में यहाँ पर वो चार सौ पचास रुपये माइनस हो जाएंगे। तो दोस्तों ये कुछ थे fees structure. बहुत सारे पेरेंट्स पूछ रहे थे class 1 से लेकर ट्वेल्थ तक का fees structure के बारे में एक वीडियो बना दीजिए ताकि हमें भी आसानी हो जाए अपने बच्चे का मतलब एडमिशन कराते हैं तो हमें पता होगी किस क्लास में कितना मतलब फ़ीस लगता है, एक अंदाज़ा मिल जाएगा। तो इसलिए मैंने ये अपनी तरफ से पूरी कोशिश करके आपके लिए वीडियो लेकर आया और class wise, stream wise, quota wise आपके लिए मैं सारी डिटेल्स लेकर के आया था।
तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आज की इस वीडियो में जितनी बातें मैंने बताई हैं सब समझ में आ गई होंगी। देखिए एक और बात बताना चाहूँगा आप सभी पेरेंट्स को कि जो सिंगल गर्ल चाइल्ड वाले बच्चे हैं उनका जो class 1 से लेकर के क्लास 5 तक फीस लगता है नॉर्मल बच्चों की तरह, लेकिन क्लास 6 से लेकर के क्लास 12 तक जो है बच्चों का जो एसजीसी कोटा वाले बच्चे होते हैं उनका फ़ी एग्जाम्प्टेड होता है। उसके बाद बात करेंगे हम डीए कोटा वालों के लिए। जो डीए कोटा वाले बच्चे हैं उनका क्या है कि वो आरटी में कंसिडर किए जाते हैं और उनका फ़ी भी जो है एग्जाम्प्टेड होता है। उसके बाद बात करेंगे आरटी कोटा के बारे में, यानी राइट टू एजुकेशन कोटा के बारे में। तो देखिए जो भी बच्चे राइट टू एजुकेशन कोटा से यानी आरटी कोटे से बच्चे पढ़ाई करते हैं तो उनका जो है class 1 से लेकर के क्लास 8 तक जो है फ़ी एग्जाम्प्टेड होता है और उसके बाद क्लास 9 से लेकर के क्लास 12 तक जो है बच्चों की फ़ीस लगती है आम बच्चों की तरह।
तो दोस्तों ये कुछ जानकारी थी कोटा और कैटेगरी को लेकर के। इसके साथ साथ एक और बात बताना चाहूँगा आप सभी पेरेंट्स को कि जो भी पेरेंट्स अपने बच्चे के कास्ट कोटे से अप्लाई करते हैं लाइक एससी और एसटी से, तो उनकी भी फ़ी में एग्जाम्प्टेड, यानी जो उनका ट्यूशन फ़ी है वो Class 1 से ट्वेल्थ तक नहीं लगता है। जो भी बच्चे एससी और एसटी वाले होते हैं उनका एग्जाम्प्टेड होता है ट्यूशन फ़ी। और जो भी पेरेंट्स KVS एम्प्लॉय हैं और उनके अगर बच्चे केंद्रीय विद्यालय स्कूल में पढ़ रहे हैं तो उन बच्चों का भी जो है ट्यूशन फ़ी एग्जाम्प्टेड होता है Class 1 से लेकर के क्लास 12 तक। इसके साथ साथ एक और बात बताना चाहूँगा आप सभी पेरेंट्स को कि जो भी आर्मेड फोर्सेस में थे या पैरामिलिट्री फोर्सेस में थे, जो वॉर के दौरान मिसिंग है या शहीद हो गए हैं या फिजिकली डिसेबल्ड हो गए हैं, तो उनके बच्चों की जो है ट्यूशन फ़ी, कंप्यूटर फंड और साथ ही साथ जो वीवीएन है वो एग्जाम्प्टेड होता है। कुल मिला के ये बोल सकते हैं कि उन बच्चों का जो है फ़ी एग्जाम्प्टेड होता है ओवरऑल देखा जाए तो। और इसके साथ साथ अगर इंडिया के द्वारा और भी कोई अगर ऑपरेशन चलाया गया और उसमें भी अगर किसी बच्चे के पेरेंट्स मिसिंग हो, चाहे शहीद हो गए हों, चाहे फिजिकली डिसेबल हुए हों, उन बच्चों की जो है फ़ी जो है एग्जाम्प्टेड होती है। लाइक ट्यूशन फ़ी हो गया, कंप्यूटर फंड हो गया, वीवीएन हो गया, ये सब एग्जाम्प्टेड होते हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो उनकी फ़ी एग्जाम्प्टेड ही होती है। तो दोस्तों ये कुछ जानकारियाँ थी केंद्रीय विद्यालय स्कूल में फ़ीस को लेकर के। बहुत सारे पेरेंट्स जानना चाहते थे केंद्रीय विद्यालय स्कूल में Class 1 से लेकर के ट्वेल्थ तक का फ़ीस एग्जाम्प्टेड के बारे में, तो इसलिए मैंने ओवरऑल एक वीडियो बनाया ताकि आप सबको ए टू जेड जानकारी हो कि किस किस बच्चों की जो फ़ी एग्जाम्प्टेड होती है, किसकी नहीं होती है, किसका कितना फीस लगता है, किसका कितना चार्ज लगता है, ये ओवरऑल आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चल गया होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही है। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा पेरेंट्स के पास पहुँचाए ताकि जो पेरेंट्स अपने बच्चे का एडमिशन केंद्रीय विद्यालय स्कूल में कराने जाते हैं उन सबको मेरे चैनल के माध्यम से और मेरी वीडियोस के माध्यम से हेल्प हो सके। तो आज के लिए बस इतना ही। जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।